नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं Rajat Chauhan from district Hamirpur. दोस्तों जैसे कि आपको पता है, जैसे 2018-19 का टाइम था मेरा, तो मेरी आईटीआई कंप्लीट हुई। आईटीआई जो भी इलेक्ट्रिकल कोर्स किया था वो कंप्लीट हुआ और अब मैं एग्ज़ाम की तैयारी करता था। छोटे मोटे एग्ज़ाम जैसे Himachal Pradesh के एग्ज़ाम हो गए, जैसे कि लाइन मैन वगैरह, सब स्टेशन अटेंडेंट हो गया, और सारे एग्ज़ाम जितने भी टेक्निकल एग्ज़ाम होते थे Himachal Pradesh में, वो उनकी मैं तैयारी करता था, करता रहता था। जैसे मतलब दो तीन दिन घंटे बैठ रहना, पहला एक्सपीरियंस है, कभी इतनी पढ़ाई की नहीं और कभी इतना मतलब टाइम स्पेंड नहीं किया पढ़ाई के ऊपर, तो कंटिन्यू रखा था प्रोसेस ये। दो तीन महीने हो गए ऐसे ही पढ़ाई करते। तो मैं सोचता था बस माइंड में मैं यही बात सोचनी कि जल्दी जल्दी जॉब लग जाए, और मैंने स्ट्रेस से पढ़ाई करनी, प्रेशर लेना बहुत माइंड के ऊपर, बहुत ज़्यादा प्रेशर लेना कि जल्दी से जल्दी जॉब लग जाए भाई। और जॉब तो लगी नहीं भाई, और बस माइंड पे प्रेशर लेना और जल्दी से जल्दी जो चीज़ पढ़ने में जल्दी जल्दी करना, मैं जो कुछ काम करना जल्दी से करना भाई। और जल्दी जल्दी में भाई आज ज़िंदगी के मैंने तीन चार साल गवा दिए भाई। इसके पीछे भी मतलब मेरे साथ क्या क्या हुआ मैं जो आपको वीडियो के ज़रिए सब बताऊंगा कि किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ा भाई। क्योंकि अठारह और उन्नीस का टाइम था भाई, पढ़ाई करता था मैं, एग्ज़ाम वगैरह की तैयारी करता था, और जैसे ही तीन चार महीने बीत गए तो मेरे माइंड, मेरे सर में पेन लगा रहना भाई, बहुत ज़्यादा गंदा, सबसे गंदा हैवी पेन, बहुत ज़्यादा, मतलब इतना पेन कि मतलब पूछो मत भाई, आंखें तक नहीं खुलती थी। तो मैंने ऐसी दवाई खा लेनी यहीं वहीं से, हकीम फकीम से खा लेनी, कोई मेडिकल स्टोर से ले लेनी दवाई, तो वो खा लेनी पैरासीटामोल या कोई एंटीबायोटिक ले लेना, पड़ता था फ़र्क। जैसे पढ़ना दो तीन दिन पढ़ना, फ़र्क बिल्कुल ठीक होना, दोबारा वही यार वही प्रोसेस, पेन रहने लगना, दोबारा वही पेन आ जाना मतलब सर के ऊपर। फिर मतलब ये प्रोसेस चला, मैं तीन चार महीने चला, मैं तीन चार महीने मैंने ऐसी दवाई खाई, कोई पैरासीटामोल खा लेना, कोई यहीं वहीं से कोई काढ़ा पी लेना, कोई कुछ, कोई मालिश कर लेनी सर की, पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एक मतलब एक परसेंट फ़र्क नहीं पड़ा। फिर हमने दिखाया हमीर हॉस्पिटल में, चले गए हमीरपुर में, या हमीर नज़दीक ही है हमीर हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल, बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, बाईपास के बाईपास के पास है। तो वहाँ गए हम, तो ब्लड टेस्ट हुए मेरे, अल्ट्रासाउंड वगैरह हुआ, तो डॉक्टर ने कहा कि इसकी kidney में दिक्कत है। मेरे पापा से बोला कि इसकी kidney में दिक्कत है। हमने उसकी लाइटली ली बात किया है, झूठ बोल रहा है यार, ऐसे ही मतलब कहाँ kidney में दिक्कत आनी यार, घर का मैं सारा काम करता हूँ। मैंने पापा से बोला मैं घर का सारा काम करता हूँ, आपको तो पता है सब, सुबह घास लाना है, सब ऐसा काम करना, जो भी मल्टीपल वर्क होता है घर में वो सारा काम करना, बैट खेलना, खेल कूदना, जो भी सब कुछ। मैं तो कभी थकता नहीं हूँ ऐसा, ये क्या बोल रहे हैं, मेरे को कोई पेन नहीं होता, मतलब बॉडी बॉडी में नीचे बस सर का ही पेन है, ये थोड़ा स्ट्रेस है माइंड में, जैसे मैं पढ़ाई पढ़ूई करता हूँ। तो हमने ऐसे ली लाइटली बात, तो रखा उसने तीन चार दिन, पर उसने बोला, बार बार बोला मेरे को, भाई रजत सुन, तू पीजीआई चले जाना भाई, वहाँ टेस्ट करवाना, किसी बड़े डॉक्टर से दिखाना, मैं मेरे को दिक्कत लग रहा है तेरी kidney में।
तो हमने उसकी उसकी लाइटली ली बात। तो भाई जैसे ही मैं आपके आपके साथ एक बात शेयर करना चाहता हूँ यही कि ऐसे कोई दिक्कत आए, बार बार आए, जैसे मेरा पेन नहीं जा रहा था बार बार आए, तो तुरंत ब्लड टेस्ट करवाएँ और डॉक्टर की बात मानें जो बोलेगा वो भाई, क्योंकि बॉडी में कुछ भी हो सकता है। जैसे बॉडी बाहर से तो अच्छी दिखती है कि अच्छा इंसान है, ब, ब, अच्छा है, फेस अच्छा दिख रहा है, ग्लो अच्छा है, पर अंदर क्या चल रहा है किसी को कुछ पता नहीं है भाई। ये जब तक ब्लड टेस्ट नहीं होगा या अल्ट्रासाउंड वगैरह नहीं होगा तो किसी को कुछ पता नहीं लगता कि हमारी बॉडी में क्या प्रॉब्लम चल रही है भाई अंदर। चलो फिर वहाँ से आ गए हम घर, हम पहुँच गए, हम अपने घर आए। फिर मैंने पापा से बोला को कि रहने दो, हमने नहीं जाना जोना है, मैं तो ठीक हूँ। बोले ठीक है तेरी मर्जी है। फिर सबने हमें लाइटली ली, घर वालों ने भी बात में ठीक ही तो है, काम तो अच्छा करता है, पढ़ाई अच्छी करता है, सब कुछ ठीक है। फिर भाई फिर मैंने एक एग्ज़ाम भरा एस जे वी एन का, अप्रेंटिस का, ट्रेनिंग चल रही, ट्रेनिंग का एग्ज़ाम था एक, मतलब एक साल की ट्रेनिंग थी, भर दिया मेरा, उसमें मेरा हो गया, कॉल लेटर आ गया, चला गया मैं रामपुर में, शिमला के आगे रामपुर झाकड़ी, वहाँ पंद्रह सौ मेगावाट का है प्रोजेक्ट, वहाँ चला गया। वहाँ फिर एक दो महीने बीत गए, मतलब हाँ एक, एक या दो महीने, उसके बाद मेरा पता क्या हुआ, मुंह में मतलब हवा लग गई, पैरालाइज हो गया, ट्विस्टिंग हो गया, थोड़ा थोड़ा सा मुंह इस साइड हो गया। सिम्टम आ रहे थे मतलब kidney ख़राब थी, इनिशियल स्टेज पर डॉक्टर ने पहले मेरे को कन्फर्म कर दिया था मेरे बारे में कुछ भी हो सकता है। तो उसने सिर्फ यहाँ अटैक हुआ मुंह के ऊपर, पैरालाइज हो गया। फिर वहीं रामपुर में एक हॉस्पिटल था, गवर्नमेंट हॉस्पिटल, वहीं दिखाया मैंने, तो खाई मैंने एक डेढ़ महीना दवाई उससे, तो ठीक हो गया। बहुत हार्ड दवाई थी उसकी, दवाई खाई ठीक हो गया, फिर बिल्कुल ठीक रहा। फिर तीन चार महीने बीत गए ऐसे ही। फिर भाई पेट में लगी दिक्कत रहने, सबसे गंदी दिक्कत, जो खाना वो डाइजेस्ट नहीं होना, या भूख नहीं लगना, या खाना जो कुछ भी खाई, तली भुनी चीज़ कुछ भी खा लिया, जैसे चावल खा लिए, दालें खा ली, आलू खा लिए, मटर खा लिए, जो एनीथिंग खा ली जो घर में बनाते हैं हम, वहाँ तो क्वार्टर में रहते थे, जो कुछ मिला वो खा लेना। फिर लगी पेट में दिक्कत रहना, इतनी गंदी दिक्कत कि पूछो मत भाई, मतलब जो खाना मतलब हाजम नहीं होना, खट्टे डकार आना, बस खट्टे डकार आना बार बार। और मैंने मतलब जैसे ही मतलब दवाई खाने को हाजमोला वगैरह खा लेना, कोई पेट की मतलब सिरप वगैरह पी लेना, कोई इनो वगैरह पी लेना, एक दो दिन पड़ना फ़र्क, वही प्रोसेस स्टार्ट यार वही मतलब। फिर मैंने दोस्तों से शेयर की बात, फिर दोस्त भी बोल देते हैं यार मतलब रजत ऐसा कर दिखा ले डॉक्टर के पास, के पास कि मतलब आप मतलब सारे मतलब तूने मतलब नुस्खे अपना लिए पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा तेरे को। फिर मैंने भी मैंने उनकी बात मानी नहीं कि मैंने चलो यार पेट की दिक्कत है खा पी लेंगे कुछ भी, मतलब छोटी मोटी जैसे हाजमोला वगैरह खा लेंगे, कोई गैस की दवाई खा लेंगे। फिर मैं गैस की दवाई खाता था वहीं रामपुर से लेके, उससे पड़ता था मतलब जैसे कंटिन्यू खाई मैंने पाँच छः दिन तो पड़ जाता था फ़र्क।
फिर भाई अगर बीच में छोड़ दी तो मतलब फिर भी वही स्टार्ट हो प्रोसेस, खट्टे डकार, खाना हजम नहीं होना। फिर अगर फिर फिर कंडीशन इतनी बिगड़ गई ना भाई बॉडी की, फिर ऐसे ऐसे सिम्टम लगे बॉडी में आने की, मतलब खारिश लगी रहनी, इचिंग, सबसे गंदी इचिंग। जब रात का समय होना था पूरी बॉडी में इचिंग भाई, इतनी गंदी इचिंग तो पूछो मत भाई, खारिश पूरी रात बस खारिश करते रहना, ब्लड तक आ जाता था बॉडी के ऊपर। फिर और जब बॉडी के ऊपर ब्लड आता था फिर ब्लैक स्पॉट बन जाता था। ऐसे ऐसे गंदे गंदे सिम्टम आते थे बॉडी में। बहुत बुरा हुआ भाई, बहुत ही बुरा हुआ। पेट की दिक्कत, पेट की दिक्कत तो इतनी बढ़ गई ना भाई, मेरे को भूख नहीं लगती थी, जो खाना बहुत डाइजेस्ट नहीं होता था, जैसे कुछ भी खा लिया, जैसे कोई नॉन वेज खा लिया, वो हाजम नहीं होता था भाई। फिर मैं खुद सोचता था यार, हम रनिंग करते थे, दौड़ते थे, आर्मी की भर्ती लगाते थे, फिर जो मैंने खा पहले तो अच्छा था, फिर अभी बॉडी भी वैसी ही, पर मैं जो खा रहा हूँ वो डाइजेस्ट क्यों नहीं हो रहा है। फिर मेरे माइंड में वो बात, मतलब जो डॉक्टर ने मेरे को कन्फर्म किया था, उसने बताया था हमीर हॉस्पिटल वाले की किडनी में दिक्कत है भाई, दिखा लेना। पर मैंने उसकी बात को इग्नोर किया, वो माइंड में नहीं आ रहा था कि किडनी में दिक्कत है। फिर ऐसे ऐसे टाइम बीतता गया, फिर कम से कम आठ नौ महीने बीत गए। फिर मेरे मुंह में लगी स्वेलिंग रहना भाई, सबसे गंदी स्वेलिंग। स्वेलिंग इतना मुंह सूज गया, पूरा मुंह सूज गया, हाथ पैर सूज गए, आंखें सूज गई, और भूख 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 ख़त्म ही हो गई भाई, ख़त्म ही हो गई भूख ना। जैसे सुबह चाय पी ली है, कुछ भी खा लिया, बिस्किट वगैरह खा लिया, परांठे वगैरह खा लिए ना भाई, तो उसके बाद पूरा दिन भूख नहीं लगनी। और बस लिक्विड चीज़ों को दिल करना पीने के लिए, जैसे पानी बहुत पी लेना, कोई लिक्विड चीज़ है जूस वगैरह पी लेना। तो बॉडी में दिक्कत थी भाई, बॉडी में इतनी दिक्कत, वो बस यूरिन कम आ, हाँ यूरिन बहुत कम आने लगा भाई, बहुत कम आने। यूरिन का सबसे बड़ा है इसका भाई, अगर किडनी में प्रॉब्लम है भाई तो यूरिन नहीं आता भाई, यूरिन यूरिन आता नहीं है, बहुत कम आता है। जैसे दिन का आप छः या सात लीटर पानी पीते हो ना भाई, तो कम से कम बंद तो दिन में बंदा अगर छः या सात लीटर पानी पिए तो दिन में जाएगा वो तीन या चार बार जाएगा, मतलब मतलब पेशाब करने। अगर किडनी की दिक्कत है भाई तो वो एक या दो बार जाएगा, उसके बाद उसको पेशाब नहीं आएगा भाई। और स्टार्टिंग स्टेज स्टेज में पता क्या होता है, जब किडनी मतलब में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है ना तो पेशाब बार बार आता है, बहुत ही बार बार, और पेशाब में झाग झाग बहुत ज़्यादा झाग आता है। ये इसके सबसे गंदे सिम्टम है, सबसे गंदा सिम्टम ये, ये इसी से लगता है पता कि मतलब किडनी में दिक्कत है, जब बार बार पेशाब आए स्टार्टिंग में, मतलब स्टार्टिंग स्टेज होती है उस टाइम, तो जल्दी तुरंत डॉक्टर के पास जाएं भाई, किसी की सलाह ना माने माने। फिर ऐसे ऐसे जैसे हम मैं डॉक्टर ने बोला, मैं सॉरी जेई वहाँ थे कि जेई सर, जेई थे हमारे, उन्होंने बोला रजत ऐसा कर, यहाँ हॉस्पिटल तो है रामपुर में, तू अल्ट्रासाउंड ही करवा ले, ब्लड टेस्ट करवा ले, लग जाएगा पता। चला गया ब्लड टेस्ट करवाने, आर एफ टी टेस्ट होता है इसका, किडनी का आर एफ टी टेस्ट करवाया।
तो वहाँ थी एक मैम, उन्होंने बताया उसको, उसने तो रिपोर्ट देखी और उस रिपोर्ट देख के लग गया पता कि इसकी kidney इसकी kidney ख़राब हो चुकी हैं, दोनों kidney ख़राब हो चुकी थी उसी टाइम किडनियाँ। फिर उसने बोला यार मेरे को तेरी kidney में बहुत ज़्यादा दिक्कत लग रहा है, तो ऐसा कर अल्ट्रासाउंड करवा ले। जैसे मैंने अल्ट्रासाउंड मतलब अल्ट्रासाउंड के लिए गया वहाँ पे, तो वहाँ पे बैठा था डॉक्टर। जब वो अल्ट्रासाउंड कर रहा था ना, तो वो मेरी शक्ल की तरफ देख रहा था। तो उसने बोला, तो डायरेक्टली यही पूछा मेरे से, तो आप कहाँ से हो? मैंने अपना बायोडाटा बताया कि यहाँ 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 से हूँ मैं। तो सोचा यार तू इतनी दूर से तू यहाँ कैसे पहुँच गया, तेरी kidney में तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है। हम्म? तो अब मैं बोले kidney में इतनी ज़्यादा दिक्कत होती है बंदा बात तक नहीं कर, कर सकता, तू कैसे बात कर रहा है? मतलब इतना दिक्कत बढ़ चुका था ना, मतलब पूछो मत भाई। क्रिएटिनिन पहुंच चुका था उस टाइम मेरा सात आठ के बीच में। kidney का होता है, kidney का क्रिएटिनिन होता है, मतलब ये रहना चाहिए बॉडी का जीरो पॉइंट एट से लेके एक वन पॉइंट थ्री तक रहना चाहिए, इसके बीच में रहना चाहिए, मतलब बंदे की kidney बिल्कुल ठीक है। अगर इससे ऊपर, अगर दो या तीन से ऊपर बढ़ गया तो समझ लो kidney में दिक्कत स्टार्ट हो गई भाई। तो तुरंत डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर का ही कहना माने भाई, खुद से डॉक्टर ना बने। फिर मैंने ली उससे रिपोर्ट और उसने उसने खुद ही बोल दिया मेरे को, उसने मतलब साफ क्लियर बोल दिया आप ऐसा करो अपना सामान उठाओ चले जाओ घर। पर उसने ये क्लियर नहीं किया कि तेरी kidney ख़राब हो चुकी है, इसने उसने यही बोला कि मतलब kidney में दिक्कत है। फिर मैं आ गया, फिर आया, फिर सामान पैक किया, आया घर। तो घर में अपनी बात बताई कि ऐसे ऐसी दिक्कत, घर वाले शॉक्ड हो गए कि मतलब ये कैसे हो गया। फिर मेरे मतलब फिर चले गए हम हमीर हॉस्पिटल दोबारा, वही आ गया मैं दो साल दोबारा दो, दो साल बाद वहीं पहुंच गए जहाँ से स्टार्ट किया था, जहाँ से उसने बोला था मेरे को कि रजत तू पीजीआई चले जाना भाई। पर मैंने उस टाइम उसकी बात मानी नहीं, अब वहीं पहुंच गए। तो यही होता है भाई, कहना नहीं मानना। तो पहुंच गए हम दो, दो साल बाद गया मैं, मतलब अठारह में बोला था उसने मेरे को कि kidney में दिक्कत है, फिर दो हज़ार बीस में मेरी kidney ख़राब हो गई पूरी तरह, मतलब पूरी तरह। फिर गए हम उसके पास, हमीर हॉस्पिटल वाले डॉक्टर के पास। उसने बोला अब तो मतलब अंत है, मतलब फाइनल स्टेज है, मैं ख़राब हो चुकी है, अब ऐसा करो आपको पीजीआई जाना ही पड़ेगा। मैंने बोला था आपको स्टार्टिंग में कि जब इनिशियल स्टेज थी कि तेरी kidney में दिक्कत है रजत, पर तूने मेरी बात नहीं मानी। फिर गए चंडीगढ़, चंडीगढ़ में भाई हालत ख़राब हो गई। चंडीगढ़ भाई कोई नहीं जाए, इससे तो भाई भगवान ऐसे ही ले जाए ऊपर। वहाँ एंट्री होना ही मुश्किल है भाई, क्योंकि ए, इंडिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है पीजीआई चंडीगढ़। वहाँ तो मतलब एंट्री बहुत मुश्किल से हुई। इमरजेंसी में मतलब इमरजेंसी में पहुंचा मैं, वहाँ मेरे को एडमिट किया। वही भाई इतनी गंदी हालत हो गई पूछो मत। तीन चार दिन रखा उन्होंने वहाँ पे। फिर उसके बाद हुआ मेरे डायलिसिस स्टार्ट। डायलिसिस मेरे को क्या पता भाई कि kidney का क्या डायलिसिस होता है, इसमें क्या प्रोसेस होता है। फिर मैंने इंटरनेट पे सर्च पूरा देखा, सर्च किया कि जो अनवांटेड मटेरियल होता है, जो यूरिया वगैरह होते हैं बॉडी में, जो जैसे बॉडी फूल रही है, पानी रिलीज़ नहीं हो रहा है बॉडी से, उसको मतलब बाहर निकालते हैं। तो मैं हो गया, मैं, मैंने मैंने एक बार ही तो डायलिसिस, मैंने माइंड में सेट कर लिया पूरी तरह कि चलो सर कर दो डायलिसिस, जो होगा देखा जाएगा। पर मेरे को क्या पता था ये प्रोसेस कंटिन्यू है। और ये प्रोसेस चला मेरा दो साल भाई, दो साल हालत ख़राब हो गई, एक साल नौ मंथ डायलिसिस करवाई, पर ज़िंदगी का लग गया पता कि ये है भाई असली ज़िंदगी। यहाँ आके ना बंदा ना हाथ जोड़ देता है, जो किसी के आगे नहीं झुकता ना, फिर झुकना पड़ता है फिर वो उसे, जो किसी के आगे नहीं झुका ना वो बाँ झुकता है भाई। तो भाई हालत ख़राब हो गई, इतनी हालत ख़राब हुई ना डायलिसिस के। डायलिसिस ऐसा प्रोसेस है ना भाई, डायलिसिस पे मतलब जब kidney ख़राब होता है ना भाई, बंदा डायलिसिस के ऊपर आता है तो उसकी लिक्विड डाइट सब कुछ बंद होता है, वो पानी तक नहीं पी सकता, पानी तक के जो दालें बनती हैं लिक्विड वाली वो भी खा नहीं सकता, वो सूखी सूखी खानी, आलू तक नहीं खा सकता, आलू आम ऐसे मतलब जो पोटेशियम फास्फोरस वाली चीज़ें होती हैं वो तो पूरी तरह बंद ही होती है, उनके ऊपर तो फुल स्टॉप लगा देता है डॉक्टर कि इन चीज़ों से भाई दूर रहना, जैसे बस के पीछे लिखा होता है कीप डिस्टेंस, बस इन चीज़ों से दूर रहना जिस इन चीज़ों में पोटेशियम और फास्फोरस की मात्रा ज़्यादा है। क्योंकि जब kidney ख़राब होता है ना तो पोटेशियम फास्फोरस बढ़ जाता है बॉडी का, और जो स्वेलिंग आती है मुंह के ऊपर, हाथों के ऊपर, वो सोडियम के कारण आती है। सोडियम बहुत ज़्यादा इंक्रीज होता है और लीज लगा लगता है बॉडी से होने, और खारिश, खारिश का कारण भी वही है। तो भाई ऐसी ऐसी दिक्कतें फेस करनी है, करना पड़ती है ज़िंदगी में। और भाई सुनो मेरी बात, कोई भी सिम्टम आए बॉडी में, चाहे वो बार बार आए, जैसे सर का पेन बार बार हो रहा है, पेट में दिक्कत बार बार हो, एक बार दो बार हुई, चलो वो तो यार बंदे को एक, एक मतलब पाँच छः महीने बाद चलता है, सभी को फीवर आता ही आता है, जुकाम वगैरह आता ही आता है, वो बंदा खा लेता है दवाई यहाँ वहाँ से। पर कुछ भी बीमारी अगर बार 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 बार, जैसे सर में पेन बार बार हो रहा है, पेट में दिक्कत बार बार हो रही है, जोड़ों में पेन बार बार हो रहा है, जा नहीं रहा है, भूख नहीं लग रही है, नींद नहीं लग रही, नींद नींद भाई नींद नहीं आती इसमें, नींद तो आती नहीं भाई, ट्वेंटी फोर आवर में बंदा एक या दो घंटे सो पाता है, नींद नहीं आती क्योंकि बॉडी में ब्लड ही नहीं रहता, छः सात ग्राम रहता है ब्लड, प्लेटलेट बॉडी के जो प्लेटलेट्स होते हैं वो पूरे कम कम एक लाख से कम मतलब पीछे आ जाते हैं, मतलब सत्तर अस्सी हज़ार रहते हैं प्लेटलेट्स, सब कुछ कम हो जाता है भाई बॉडी का, फिर नींद कहाँ से आनी, नींद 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 का भी बहुत बहुत बड़ा इसका, नींद नहीं आती भाई इसमें, नींद तो आती नहीं है। और ब्लड ब्लड कम हो जाता है, ब्लड की इशू बहुत कम हो जाती है, खारिश, भूख नहीं लगना, वॉमिटिंग, सूखी वॉमिटिंग, नोजिया फील होना, एंजाइटी, सर में मतलब इतना इतना मतलब बंदा इतना सोचता अपने आप ही सोच मतलब इतनी बढ़ जाती है माइंड की, बंदा सोचता ही रहता है, घबराहट सबसे बड़ी, पूरी बॉडी कांपने लगती है, जो अगर किसी ने ज़ोर से आवाज़ की तो बॉडी कांपती है, ऐसे ऐसे डर फील होता है, वैसे ऐसे सिम्टम आते हैं भाई, बहुत गंदे सिम्टम आते हैं जब किडनी में दिक्कत होती है भाई। तो ऐसे कुछ भी सिम्टम आए बॉडी में, बार बार ऐसे सिम्टम आए ना भाई, तो खुद से डॉक्टर ना बने, ना रिश्तेदारों को डॉक्टर बनाए, तुरंत डॉक्टर के पास जाएं भाई, क्योंकि ज़िंदगी एक बार ही मिलती है भाई। और किसी को मैं नहीं बोल रहा हूँ कि किडनी की प्रॉब्लम के मतलब जो किडनी की ए, अगर ख़राब होने के लक्षण हो तो वो ऐसे ऐसे सिम्टम आते हैं। कुछ भी हो सकता है भाई, बाहर से बॉडी कुछ और लगती है, अंदर अंदर कुछ और होती है। और आपको पता है आजकल मैक्सिमम चीज़ें दवाइयों के ऊपर डिपेंड है। जो हम खाते हैं ना वो भी दवाई के ऊपर डिपेंड है। सब्जी, कुछ सब्जी दालें, हर चीज़ दवाई के ऊपर डिपेंड डिपेंड है। ऑर्गेनिक कोई चीज़ नहीं है इस दुनिया में। तो भाई तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। और आगे बताऊंगा मैं आपको कि मैं क्या मैंने अपनी बॉडी कैसे कैसे मेंटेन रखी, किस तरह मैं उस मुसीबत से बाहर आया और आज आपसे वीडियो के ज़रिए बात कर रहा हूँ। नहीं तो दो दो हज़ार बीस से लेकर बाईस के बीच में मैंने डायलिसिस करवाई, उस टाइम तो भाई हालत ही ख़राब थी। चालीस पैंतालीस किलो वेट रह गया था बॉडी का, बस पैंतालीस के जी। बॉडी काली, पूरा रंग काला हो चुका था। कल तो काला रंग तो होना ही यार बॉडी में कुछ रहना, क्योंकि जो यूरिया है वो लगता है बॉडी को। यूरिया पहुंच जाता है बॉडी का साढ़े तीन सौ चार सौ तक पहुंच जाता है। और जो हम खाते पीते हैं अच्छी चीज़ें, प्रोटीन, वो सारा निकल जाता है, वो सब डायलिसिस के थ्रू निकाल लेते हैं। तो भाई अच्छा खाओ, अच्छा रहो। jai hind, jai bharat.